हेलो जी सत्य श्रीय अकाल अदाव नमस्ते हां जी दोस्तों आज संडे का दिन है एत्वार वाला दिन तो हर एत्वार को मैं जाता हूँ शहिदा साहिब गुरुद्वारा जो कि हमारे घर से पान किलो मेटर दूर होगा तो मैं अपने घर से काफी आगे निकल चुका हूँ जैसे कि मैंने थोड़ा सा आपको व्यू दिखाया है तो यह थोड़ा एरिया आप देख सकते हैं चारो तरफ यह गन्ने के खेत है खूब यह ना रास्ता ब्रसात में यह बंद हो जाता है तो इसलिए सारा ऐसा हुआ पड़ा बहुत जड़ा घहना हो गया तो यह अगले महीने तक यह सारा सही हो जाएगा यहां से लोग आने जाने लग जाएंगे तो यह देख सकते हैं आपको थोड़ा व्यू दखालते हैं इदर तो अभी मैं आपको शोटे-शोटे बेर दखाता ह हुआ पड़ाएं तो यह देखिए यह सब बूटी बूटी जमिए लगी पड़ी इस पर तो ऐसी मैं भी ना यह देखिए मेरे पैल कितने गंदी हो गए तो मुझे पैदल लग जाएंगे 15-20 मिनिट लग जाएंगे पानी की वज़े से रास्ता पूरा खराब हो जाता है वो देखिए आगी जैसे यह खड़े-खड़े से वहाँ पानी भरा होता है तो इसलिए इदर से बाइक नहीं निकल पाती तो अगले मिनी तक सही हो तो फिर इदर से ठीक नहीं रहता है क्योंकि यह ना उदर आसपास जंगल है तो यहां ऐसे घने-घने घेत हैं तो यह देखिए कितना गारा चिकड़ तो इसी वज़े से फिर जानवर-जूनवर का डर होता है जानवर होते भी है यहां बहुत लोग को दिखे भी है तो इस आसे हमारे वहां से आया हूं इधर तो यह है गुरुद्वारा साहिब की सड़क तो चलिए मिलते हैं क्याल चाल अ हक्तिकाल वाही गुर्जी वाही गुर्जी दोस्तो हम पहुंच चुके हैं शहीदा साहिब गुरुद्वारा तो आप भी दर्षन कीजे पूरा ब्लॉग जरूर देखिए तो हम मत्था टेकेंगे तो थोड़ी दिर बैठेंगे परशाद लेकर तो फिर बाद में सेवा करेंगे आप सभी के लिए भी भगवान से दुआ करते हैं आप सभी हमेशा खुश रहें हर मनुकामना पूरी हो आप आपकी यहां बहुत ही संगत की मनुकामना पूरी होती है जो शर्दा से सेवा करता है और यहां दर्शन करते हैं तो इदर मत्था टेकर हम उदर जाएंगे जहां बाबाजी की फोटो रखी है और यहां इस जगह बाबाजी के केस जो बाल बाबाजी की यहां इस जगह से मिले थे तो यहां शीशे में मडाकर रखे और फोटो रखी यह बाबजी की तो दोस्तों जादा मैं व्लॉग शूट नहीं कर पाया बाद में सिवा करना लग गया था तो अब शाम हो चुकी अब मैं वापस जा रहा हूं घर को हां जी दोस्तों तो अब अंधेरा होने वाला इस पांच 45 हो गए हैं तो मैं वापस आ गया मैं जल्दे जल्दी मैंने कोई वीडियो नहीं बना वाया आतिस में तो मत्था डेकर मैंने थोड़ा चिर बैठ कर तो फिर परशाद लिया और फिर सेवा करने लग गया लंगरहाल म सँस्च के बाद संगत काफी आती जाती रहती है कि दिन में तो बहुत जदा होग्राम बहुत शंगता थियर बहुत जुड़ों तो तो फिर मैं अब टाइम बहुत हो चुका था मैं प्रशादा शक्कर खाना प्रशादा शक्कर तो वापस आ रहा हूं कोई आ रहा था मैं पैदली आया था तो मैं यहां मोड तक ना पकी हमारी कच्छी मोड तक आ गया उनके साथ तो वह अधर जा रहे थे बाइक से थे तो आगे बड़ा जंगल भी है तो यह देख लीजिए कुछ महौल तो यहां जानवर हो भी सक्ताम ही होते हैं लेकिन मतलब कभी-कभी होते ही इतने ज्यादे पहले तो नहीं थे अब कभी-कभी किसी को मिल जाते तो इसलिए थोड़ा जल्दी वापस जाना चाहिए फिर भी मै बहुत बार लेट ही हो जाता था कई बार पर अगवान की गृपास से चले जाता था अराम से अंधेरे में भी गया हूं मैं तो यह देखिए जंगल जंगल बहुत अच्छा भी उलग रहा है यह सूर सार भी आम होते हैं जंगने में तो इसलिए डंडा पकड़ लिया तो मै पहुंच जाओंगा अभी 10-15 मेंडर तक अपने घर तो मिलते हैं नए व्लॉग में दोस्तों अगर व्लॉग आपको अच्छा लगा ने भी दर्शन के गुरुद्वार साहिब के तो लाइक शेयर कॉमेंट करके जरूर बताइएगा और अब करते हैं व्लॉग को यहां ही क्योंकि अब मुझे जाना है तो चल जली मैं चलूं अगर व्लॉग के चक्र में रह गया तो लेड हो जाओंगा तो इतनी देर तक यहां शाम रात होने वाली है तो अच्छा नहीं है अकेले कोई है भी नहीं आसपास तो चलता हूं दोस्तों प्लीज अगर नए हैं चैनल क को सब्सक्राइब जरूर कर दिजी का ओके बाए लव यू आल गॉड़ ब्लेस्ट यूड़ ब्लेस्ट हूँ झाल आसभाओंगा नए हैं बाहर पहा हूँ यूरूर कोर लव जय के बाहर को यूड़ ब्लेस्टों देरे भी नहीं है फिर घ्ट